नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन की घंटी दबाकर लाइक कर दें। दोस्तों, आज हम आपके सामने एक दुर्लभ जड़ी बूटी का पौधा लाया हूँ। हम आप सबके लिए जंगल जंगल, खेत खलिहानों में दौड़ दौड़ कर जड़ी बूटियों का तलाश करते रहते हैं। आज हम आपको ब्रह्मदंडी का पौधा दिखा रहे हैं। यह पौधा सीधा, चिकना, शाखायुक्त कुछ सफ़ेद रंग की होती है। इसके पत्ते में तीखे कांटे होते हैं। इसके फूल शाखा के आगे भाग पर गोल कटोरी के आकृति के बैगनी, गुलाबी, नारंगी या भूरे रंग के सु, सुगंधित पुष्प होते हैं। दोस्तों, इसमें बहुत मनमोहक सुगंधित खुशबू होती है जो मन को मोह लेती है। फूलों के चारों तरफ़ बारीक कोमल कांटे होते हैं। इसके शाखाओं के बीच से एक लंबी डंडी निकलती है। उसी में लंबे गोल चिकने भूरे रंग के कांटों से युक्त फल होते हैं। इसे संस्कृत में ब्रह्मदंडी, हिंदी में बाड़ा वाण, गुजराती, मराठी में ब्रह्मदंडी, बंगाली में छागल डंडी, अरबी में शोकत अल बाड़ा, फारसी में बाद वर लेटिन में एम्बर बोवा डायबेरी केटा, अंग्रेज़ी नाम ओलिगोचैटा कहते हैं। आपके क्षेत्रीय भाषा में क्या कहते हैं हमें कमेंट में बताइएगा। आयुर्वेद मत से ब्रह्मदंडी गरम कटु तिक्त कफ बात शामक उत्तेजक प्रतिविषाकारक बात अनुलोमक बात व्याधि शामक कफ निस्सारक दुर्गंध रोधी विरेचक ज्वरघ्न विरेचक और काशनाशक है। ब्रह्मदंडी के रस से गेहूँ का आटा मारकर गोली बनाकर घी तथा मिश्री मिलाकर खाने से बाजीकरण की वृद्धि होती है। नपुंसकता हो तो ब्रह्मदंडी की जड़ को छाया में सुखाकर उसके साथ उसकी छाल को भी बराबर मात्रा में लेकर चूर्ण बना ले। इसमें समभाग मिश्री या शक्कर मिलाकर सुबह शाम एक से डेढ़ मासा की मात्रा में मिश्री मिलाकर और केसर मिले हुए दूध के साथ सेवन करने से वीर शुद्ध होकर पुष्टि होती है और नपुंसकता दूर होती है। यह दोनों योग पुरुषों के लिए है। इसके सेवन से धातु रोग, शीघ्र पतन, नपुंसकता, प्रमेह आज दूर होते हैं। स्त्रियों के लिकोरिया सफ़ेद पानी आने पर 12 ग्राम ब्रह्मदंडी पंचांग रस 6 ग्राम रसाजन तथा 6 ग्राम मिश्री को 120 मिलीलीटर पानी में घोलकर छान करके 10 से 15 एमएल की मात्रा में सेवन करने से दुसाध प्रदर रोग भी ठीक होता है। स्त्रियों के योनि रोग सभी प्रकार के खुजली में, इंस्पेक्शन में ब्रह्मदंडी के पत्तों को पीसकर शहद मिलाकर योनि में लेप करने से योनि रोग दूर हो जाते हैं। नमस्कार, Desi Ayurved.